malik ki moj. एक बार का जिक्र है कि एक भेषी साधु को गुरु नानक साहिब के साथ रहने का इत्तफाक हुआ। जो भेष को बहुत महत्व देते हैं उनको वास्तव में गुरु और नाम पर कोई विश्वास नहीं होता। एक दिन उस साधु ने कहा कि मुझे कोई महात्मा बताओ ताकि मैं उसकी संगति करूं। गुरु नानक साहिब ने कहा कि बड़े-बड़े महात्मा हैं, फिर भी अगर तुझे जाना है तो तेरे रास्ते में भाई लालो बढ़ई है, उसके पास चला जा। जब वह वहां गया तो लालो उठ खड़ा हुआ। उसने चारपाई डाल दी। साधु बैठ गया। भाई लालो ने कोई बात न की, बल्कि अपना काम करता रहा। जब थोड़ी देर बैठकर साधु निराश होकर जाने लगा तो भाई लालो ने कहा, दो घंटे सब्र करो, मुझे एक बहुत ज़रूरी काम है, वह कर लूं, फिर आपकी सेवा में बैठूंगा। साधु ने मन में सोचा कि यह तो निपट संसारी है, इससे दुनिया के काम ही नहीं छूटते, यह कैसा महात्मा है। इधर भाई लालो ने दो बांस लिए, उनको जोड़कर मुर्दा रखने की सीढ़ी बनाई और अंतिम संस्कार का दूसरा सामान इकट्ठा किया। भाई लालो अपने मेहमान से बात करने जा ही रहा था कि एक आदमी उसके घर से दौड़ता हुआ आया और बोला, आपका लड़का छत से गिरकर मर गया है। भाई लालो जरा भी नहीं घबराया और शांति से बोला, malik ki moj. वह साधु भाई लालो को लगातार देख रहा था। भाई लालो ने उस अर्थी के साथ दूसरी चीजों को उठाया और उन्हें घर ले गया और मृतक शरीर का दाहक्रिया के लिए रस्म के मुताबिक इंतजाम किया। दाह संस्कार के बाद और आए हुए लोगों से विदा मांगते हुए भाई लालो उस साधु के साथ दुकान पर वापस आया। साधु भाई लालो को दोष देने लगा कि जब आपको इन सब बातों का पता था तब आपने अपने लड़के को गिरने से क्यों नहीं बचाया। भाई लालो ने जोर देकर समझाया कि बच्चे को इसी तरह से मरना था और उसकी भलाई के ख्याल से ही उसको मरने दिया गया है। बच्चे से उसका रिश्ता इसी तरह से टूटना था और यह सब भले के लिए ही हुआ है और मैं मालिक की रजा में राजी हूँ। इस पर साधु ने कहा, जरूर तेरे बेटे के साथ तेरी दुश्मनी थी, तू बेटे को रखना नहीं चाहता था। यह कहकर वह नाराज होकर जाने लगा तो भाई लालो ने कहा, तू मुझे क्या कहता है? आज से आठवें दिन तू इस पेड़ से फांसी पर लटक कर मरेगा। अगर बच सकता है तो बच जा। मैं तो यही समझता हूं कि जो कुछ होना होता है होकर ही रहता है। अब साधु को चिंता हो गई कि कहीं मेरे साथ भी ऐसा न हो। सोचा कि इस पेड़ से बहुत दूर चला जाऊं तो इससे फांसी लगने का सवाल ही न रहेगा। यह सोचकर वह चार दिन तक जितना दौड़ सका दौड़ता रहा। भूखा प्यासा था। आखिर व्याकुल होकर गिर पड़ा और सो गया। जब उठा तो दिशा का ख्याल न रहा और वापस उसी ओर दौड़ने लगा जिस ओर से आया था। फिर चार दिन तक लगातार भागता रहा और आखिर उसी जगह पहुंच गया जहां से आठ दिन पहले भागना शुरू किया था।
जब आठ दिन हो गए तो दिल में सोचता है कि अब मुझे कौन फांसी पर लटका सकता है, मैं तो उस पेड़ से कोसें दूर हूं। भाई लालो झूठा है, मेरा आज का दिन बाकी है, यह सोचकर उसी पेड़ के नीचे सो गया। उधर वहां से कुछ दूर एक शहर में कुछ चोरों ने चोरी की और माल लूटकर वहां से निकले। जितना जेवर और अन्य सामान था उन्होंने आपस में बांट लिया, पर एक हार बाकी रह गया। ख्याल किया कि इसका तोड़कर बांट लें। फिर कहा कि यह बहुत खूबसूरत है, क्यों न इसे साधु के गले में डाल दें। यह सोचकर हार उस सोए हुए साधु के गले में डालकर चले गए। जब दिन निकला तो सिपाहियों ने, जो चोर की तलाश में निकले हुए थे, साधु को पकड़ लिया और हाकिम के पास ले गए। उस जामने में सजा सख्त होती थी। हाकिम ने बिना बयान लिए उसे फांसी की सजा सुना दी और हुक्म दिया कि इसे उसी पेड़ से लटकाकर फांसी दे दी जाए, क्योंकि नियम यह था कि जिसके पास चोरी का माल मिल जाए उसको बिना बयान लिए मुजरिम मान लिया जाए। फिर जिसको फांसी देनी होती थी उससे पूछ लेते थे कि तुझे किसी से मिलना हो तो बता, ताकि मिला दें। उस साधु से भी पूछा गया कि तुझे किसी से मिलना हो तो बता। साधु ने कहा कि एक भाई लालो बढ़ई है, उससे मिलना है। भाई लालो को बुलाया गया। जब वह आया तो साधु बोला, आप ठीक कहते थे, मेरी गलती थी कि मैं नहीं माना। अब सामने वही पेड़ है, वही मैं हूं और फांसी का हुक्म हो चुका है। कृपा करके जिस तरह हो सके मुझे बचा लो। मैं सारी उम्र आपका उपकार नहीं भूलूंगा। भाई लालो ने कहा कि मैं अपने सतगुरु नानक साहिब से विनती करता हूँ, आशा है कि वे मेरी विनती मानकर तुझे बचा लेंगे। तू आधा घंटा सब्र कर। इतने में खबर आई कि चोर पकड़े गए हैं। चोरों ने कहा कि अब हम मान लें कि हमने चोरी की है, कहीं ऐसा न हो कि बेगुनाह साधु मारा जाए। जब चोरों ने चोरी का सारा माल दे दिया तो हाकिम ने उस साधु को छोड़ दिया। साधु सीधा भाई लालो के घर पर पहुंचा और फिर गुरु नानक साहिब के पास पहुंचकर नामदान लिया और उनका सच्चा सेवक हो गया।
Thanks for watching. Don't forget to subscribe, like, comment and share.